अब लोगों का हमारे चैनल सी प्रोडक्ट में तो दूसरे स्वीड़े के अंदर हम रिव्यू करने जा रहे हैं टाइजा पाउडर का टाइजा डास्टिंग पाउडर का मैं इसके यूज़ेस के बारे में आप लोगों को बताऊँगा यानि कि मैं इसके इसके इस्तेमाल के नहीं किया जाता है जैसे कि दात खात खुजली और डाइपट रशेस में जादे इसका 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 इ जो आहां पे दूसरी चीज़े दी गई वह आप पढ़ सकते हैं और यह जो है पाउडर का यह पैक है यह पचास गराम का है अकसर लोगों को फंगल इंफ्रिक्शन की शिकायत होती है जैसे कि जाहूं के बीच खुजली जाती है और दाथ जैसा हो जाता है तो उसके लिए यह पाउडर काफी फाइदे मंद है और दूसरी बात यह है कि यह इस्ट इंफ्रिक्शन में भी काम करते है जिन लोगों को इस्ट इंफ्रिक्शन की शिकायत होती है उनके लिए भी पाउडर काफी अच्छा रहेगा और बच्चों को डाइपर पहना जाता है डाइपर की बच्चों में खुझली की शिकायत होती है वहाँ पे लाली आ जाती है जहां पे अब डाइपर पहनाते है जहां पे उसका निशान पढ़ता है तो वहाँ पे लाली आ जाती है तो इसके लिए भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है और घमारियों के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है पसीने सोहने वाली खुजली में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है वाराल ये जो है सभी तरह की स्किन की समस्याओं में इस्तेमाल किया जा सकता है, काफी अच्छा पाउडर रही है, बहुत ही एफेक्टिव है, तो अगर आप चाहें तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर आपको जो है, अगर किसी भी तरीका की fungal infection की समस्या है, जैसे की ringworm हो गया है, दाद हो गया है, खुजली है, जो कि चैथ से खरीच सकते में से या उनलाइन भी मिल जाएगा तो वीडियो को देखने के लिए अपने होका बहुत-बहुत धन्यवाद वीडियों हें पर खातम होती है